Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग क्लास टेंथ यानी कि मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए विज्ञान के महत्वपूर्ण objective question का चैप्टर वाइज तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का 25 नंबर वीडियो है। विज्ञान के महत्वपूर्ण objective question के लिए इस तरह का 24 वीडियो हम इससे पहले अपलोड कर चुके हैं, जिसमें दोस्तों आपको बता दें कि फिजिक्स के सभी चैप्टर और बायोलॉजी के सभी चैप्टर के महत्वपूर्ण objective question का चैप्टर वाइज तैयारी मेरे द्वारा इस सभी 24 वीडियो में जो है करवाया गया है। तो अगर आप अभी तक इस सभी 24 वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि फिजिक्स हम लोग पूरा कंप्लीट कर चुके हैं और आज के इस वीडियो में हम आपको बता दें कि आपका बायोलॉजी भी जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। बायोलॉजी का जो सिक्स नंबर चैप्टर है, जिसका नाम है प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन, इस चैप्टर से संबंधित सारा objective question आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इस तरह से आपका जो है फिजिक्स और बायोलॉजी आज जो है आपका पूरा जो है फिजिक्स पहले कंप्लीट हो चुका है और आज आपका बायोलॉजी जो है कंप्लीट हो जाएगा। फिर अगले क्लास में हम लोग जो है केमिस्ट्री स्टार्ट करेंगे। तो चलिए जो है आज का वीडियो शुरू करते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि विश्व में कितने प्रतिशत भाग में जल पाया जाता है। क्वेश्चन को समझिए। क्वेश्चन में आपको बस यह बताना है, जैसे कि मान लीजिए कि आपका पृथ्वी है, तो पृथ्वी पर कितने प्रतिशत भाग में जो है जल पाया जाता है, यही आपको क्या करना है, बताना है। तो आपको बता दें कि पृथ्वी के इकहत्तर प्रतिशत भाग पर, कितने इकहत्तर प्रतिशत भाग पर क्या पाया जाता है, जल है, और बाकी उनतीस प्रतिशत क्या है, भूमि है, मतलब ज़मीन है। तो यहाँ पर आपका एक का जो सही आंसर होगा वो सी होगा, सत्तर प्रतिशत लगभग हम लोग इसको क्या करते हैं, बोलते हैं। अगर ऑप्शन में इकहत्तर प्रतिशत रहे तो इकहत्तर पे लगाइएगा, और अगर, अगर इकहत्तर नहीं रहे, सत्तर रहे, तो आपको क्या करना है, सत्तर क्या करना है, टिक करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्न में से सबसे ऊंचा बांध कौन है। सबसे ऊंचा बांध जो है निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दो का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे टिहरी बांध जो है वो क्या है, सबसे ऊंचा बांध है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि गंगा नदी की लंबाई है, गंगा नदी की लंबाई कितना है? तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे लगभग 2500 किलोमीटर है गंगा नदी की लंबाई, यह आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे चार नंबर क्वेश्चन को। चार नंबर क्वेश्चन है, टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है? टिहरी बांध जो है उसका निर्माण जो है किस प्रदेश में किया गया है? तो यहाँ पर आपका चार का जो सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखेंगे उत्तराखंड में। कहाँ? तो उत्तराखंड यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और पाँच नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि उभयलिंगी जंतु कौन नहीं है? उभयलिंगी जंतु निम्नलिखित में से कौन नहीं है? तो पाँच का जो है यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका डी होगा, that means मछली। अब उभयलिंगी जंतु कहते किसे हैं? वैसा जंतु जो पानी में भी जीवित रह सकता है और ज़मीन पर भी जीवित रह सकता है, तो उसको हम लोग उभयलिंगी जंतु कहते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको बताना है कि उभयलिंगी जंतु कौन नहीं है। तो मछली उभयलिंगी जंतु नहीं है क्योंकि ये पानी में तो जीवित रह सकता है लेकिन यह ज़मीन पर जीवित नहीं रहता है, इसीलिए यह उभयलिंगी नहीं है, यह आप याद रखेंगे। आगे बढ़िए, देखेंगे छः नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया? प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? तो छः का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे डार्विन के द्वारा। किसके द्वारा? डार्विन यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे आपके सात नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि प्रकृति में पाया जाने वाला सबसे महत्वपूर्ण अजैविक संसाधन निम्न में से कौन है? सबसे महत्वपूर्ण अजैविक संसाधन जो है निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सात का ए ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा। जल जो है वो सबसे महत्वपूर्ण क्या है? अजैव संसाधन है, यह आप जो है याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके आठ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। बोला जा रहा है कि 200 सेमी से अधिक वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र को कहते हैं। जिस क्षेत्र में 200 सेमी से अधिक जो है वार्षिक वर्षा होती है उस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पर आपका आठ का जो सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखिएगा, उसको कहते हैं नम क्षेत्र। मतलब ये हमेशा नमी से क्या होगा, इसमें नमी होगा क्योंकि यहाँ पर वर्षा क्या हो रही है, अधिक हो रही है 200 सेमी से अधिक, तो इसमें यहाँ पर नमी हमेशा क्या रहेगा, बना रहेगा, इसलिए हमको हम लोग इसे नम क्षेत्र बोलते हैं। चलिए आगे देखते हैं और देखेंगे नौ नंबर क्वेश्चन को। नौ नंबर क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में स्थानीय सिंचाई की व्यवस्था को किस नाम से जाना जाता है? तो नौ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखेंगे कुल्लह कहते हैं उसे। क्या कहते हैं? कुल्लह कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं, दस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि चिपको आंदोलन के अग्रणी नेता कौन थे? सबसे पहले जो है चिपको आंदोलन को कंट्रोल करने वाले जो थे वो यहाँ पर आपका दस का जो है ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे सुंदरलाल बहुगुणा। फिर बाद में इसमें जो है अमृता देवी बिश्नोई का भी जो है सहयोग मिला है, लेकिन सबसे अगर अग्रणी नेता पूछा जाए तो सुंदरलाल बहुगुणा यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चिपको आंदोलन आप सभी जानते होंगे, पेड़ से चिपक करके जो इन्होंने विरोध किया था, पेड़ को काट काटने से बचाया था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके ग्यारह नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि जैव निम्नीकरण अवशिष्ट निम्न में से कौन है?
तो ग्यारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका जो है डी होगा, याद रखेंगे इनमें सभी, जैसे मलमूत्र है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वाहितम, वाहित मल है, पेड़ पौधे के मृत शरीर, ये सभी के सभी क्या होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि जैव निम्नीकरण अवशिष्ट होते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जैव और निम्नीकरण अवशिष्ट निम्न में से कौन है, मतलब किसका जो है आसानी से उसका जो है आ, सर नहीं, सरगल नहीं सकता है, निम्नीकरण नहीं किया जा सकता है, सिंपली यह आपको बताना है। तो बारह का डी ऑप्शन से होगा, इनमें से सभी, जैसे सीसा है, आर्सेनिक है, रेडियोधर्मी पदार्थ हैं, ये सभी के सभी जो है अनिम्नीकरण पदार्थ होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आप लोग अभी तक जो है मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से मोबाइल ऐप आप लोग ज़रूर जो है डाउनलोड कर लीजिएगा, जिस पर आपको सभी सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव क्वेश्चन, objective question, यहाँ पर आपको जो है मॉडल पेपर और क्लास नोट्स का पीडीएफ आपको चैप्टर वाइज जो है मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन, मोबाइल ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या नहीं तो प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा LGR Study, तो LGR Study सर्च करेंगे तो वहाँ पर दो मोबाइल ऐप है, दोनों को डाउनलोड कर लीजिएगा, जो कि टेंथ के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जल दिवस कब मनाया जाता है। <clears throat> तो तेरह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे तेईस मार्च को जल दिवस जो है मनाया जाता है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कॉलीफॉर्म मनुष्य के शरीर में कहाँ पाया जाता है। आपको बता दें कि कॉलीफॉर्म जो है वह एक जीवाणु का वर्ग है जो मनुष्य के आंत में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? आंत में। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है सही होगा, आंत में। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर हमने पंद्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि भारत सरकार ने बांध संरक्षण योजना कब प्रारंभ की। बांध संरक्षण योजना जो है कब प्रारंभ की थी, मतलब बांध को बचाने की जो योजना है कब बनाई थी। तो पंद्रह का यहाँ पर आपका जो है बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में। कब? उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में बाढ़ के स्थिति से बचने के लिए बांध संरक्षण योजना जो है चलाई गई थी। आगे बढ़िए और देखिए यहाँ पर आपके सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा पर्यावरण अनुकूलन नहीं है, मतलब पर्यावरण के अनुकूल निम्नलिखित में से कौन नहीं है। पैदल चलना तो एकदम अनुकूल है, साइकिल से चलना वो भी अच्छी बातें हैं, और मोटरसाइकिल से चलना यह पर्यावरण के अनुकूल नहीं है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सोलह का जो है सही होगा, मोटरसाइकिल से चलना, क्योंकि मोटरसाइकिल से ध्वनि प्रदूषण होता है, उसके बाद आपका वायु प्रदूषण होता है और हमारे संसाधन का भी उसमें खर्च होता है।
तो यह पर्यावरण के अनुकूल नहीं है, यह आप याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर अपने सत्रह नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि निम्न में कौन गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है, मतलब किसके कारण गंगा प्रदूषित नहीं हो रहा है। तो सत्रह का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, देखेंगे गंगा में मछली पालन। अगर आप गंगा में मछली का पालन करते हैं तो ऐसे इससे गंगा के प्रदूषण में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब गंगा प्रदूषित नहीं होती है। बाकी ये तीन चीज़ जो है उसके कारण गंगा प्रदूषित होती है। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर अपने 18 नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि सुरंगम किस राज्य की जल संग्रहण व्यवस्था है। सुरंगम जो है वो किस राज्य की जल संग्रहण की व्यवस्था है। संग्रहण में होता है जल को इकट्ठा करके रखने की व्यवस्था। तो 18 का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे केरल की, किसके, केरल राज्य का है। आगे बढ़िए और देखेंगे 19 नंबर क्वेश्चन, कर्नाटक में जल संग्रहण स्थान को कहा जाता है। कर्नाटक के क्षेत्रों में जो जल संग्रह करके रखा जाता है उस स्थान को क्या कहते हैं। तो उन्नीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे उसको एरिस बोला जाता है। क्या बोला जाता है, एरिस, ठीक है। आगे बढ़िए और देखिए नेक्स्ट अपने 20 नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है। प्राकृतिक संसाधन निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। तो 20 का डी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे जीवधारी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। बहुत सारे स्टूडेंट जो है व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में बोलते रहते हैं कि सर मेरे को व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, मेरा नंबर जोड़ दीजिए, मेरा नंबर जोड़ दीजिए। तो आपको बता दें व्हाट्सएप ग्रुप जो है उतना अच्छा नहीं है, बच्चे उसमें उसको कचरा कर देते हैं और वहाँ पर एक और लिमिटेशन है, अढ़ाई सौ से ज़्यादा बच्चा उसमें जुड़ ही नहीं सकता है। तो इसका निवारण है कि आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम अगर आप डाउनलोड करके पहले से रखे हैं तो टेलीग्राम पर सर्च कीजिए L G R study. L G R study search कीजिएगा तो एल जी आर स्टडी का जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर आ जाएगा, उसमें ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर आपको सेम टू सेम व्हाट्सएप वाला सारा उसमें सुविधा देखने को मिलेगा। वहाँ पर जो है जो भी नोटिफिकेशन आता है या फिर किसी भी तरह का अगर कोई अच्छा चीज़ आता है तो हम उस पर पोस्ट कर देते हैं, तो उस, उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो टेलीग्राम जो लोग ज्वाइन ज्वाइन नहीं किए हैं ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप के जैसा ही एक होता है ऐप है वो। तो जो लोग टेलीग्राम डाउनलोड नहीं किए हैं तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उस पर सर्च कीजिए L G R study, वहाँ पर आ जाएगा, उसमें आप लोग खुद ही ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए देखते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि यूरो दो का संबंध है, यूरो दो का संबंध निम्नलिखित में से किससे है। तो इक्कीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा। इक्कीस का ए ऑप्शन याद रखेंगे वायु प्रदूषण से किसका संबंध, यूरो दो का संबंध। आगे बढ़िए और देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन एक भूमिगत जल का उदाहरण है। भूमिगत जल का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा है। तो बाईस का यहाँ पर जो है आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे कुआं, ठीक है। आगे बढ़िए और देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन एक उभयलिंगी जंतु है। उभयलिंगी जंतु निम्नलिखित में से कौन सा है।
तो तेईस का जो है यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो ए होगा, that means याद रखेंगे केचुआ यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे चौबीस नंबर क्वेश्चन। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि कॉलीफॉर्म क्या है, मतलब कॉलीफॉर्म क्या है। तो अभी आपको जस्ट बताए थे कि कॉलीफॉर्म जो है एक जीवाणु का वर्ग होता है। तो चौबीस का यहाँ पर आपका जो है बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे जीवाणु है, कॉलीफॉर्म में क्या है, जीवाणु है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे पच्चीस नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि स्वच्छ जल का पीएच है, स्वच्छ जल का पीएच मान कितना होता है। तो याद रखेंगे स्वच्छ जल का पीएच मान सात होता है। आगे बढ़िए, देखेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया जाता है। पर्यावरण दिवस आपको बता दें पाँच जून को मनाया जाता है, तो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि गंगा कार्य योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी। गंगा कार्य योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? तो सत्ताईस का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में, ठीक है। आगे बढ़िए और देखेंगे यहाँ पर हम लोग जो है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि चिपको आंदोलन किस वर्ष में प्रारंभ हुआ। चिपको आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो अट्ठाईस का ए ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर अपने उनतीस नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर निर्मित हुआ। सरदार सरोवर बांध जो है किस नदी पे बना हुआ है, सिंपली ये आपको बताना है। तो उनतीस का सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे नर्मदा नदी। किस नदी? नर्मदा नदी पे सरदार सरोवर बांध बना हुआ है, यह आप याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे तीस नंबर क्वेश्चन। तीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि साल वृक्षों के वन का लगभग बारह सौ बहत्तर हेक्टेयर क्षेत्र ग्रामीणों द्वारा बहुत बुरी तरह से जो है निम्नीकृत होने से बचाया गया। ये किस गांव का या फिर किस क्षेत्र का घटना है, यहाँ पर आपको बताना है, ऐसा कहाँ पर किया गया, ठीक है। तो तीस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, याद रखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आ, मिदान मिदनापुर में, कहाँ पर? मिदनापुर में ऐसा जो है किया गया था, यह आप याद रखिए। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे इकतीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वनों के संरक्षण के लिए निम्न में से किन प्रक्रियाओं को नियंत्रित करने की आवश्यकता है। वन को संरक्षित करने के लिए किस प्रक्रियाओं को आप लोगों को नियंत्रित करने की आवश्यकता है। तो इकतीस का डी ऑप्शन आपका सही होगा, ये सभी, जैसे कि पेड़ों की अंधाधुंध कटाई को रोकिए, अतिचारण को रोकिए। अतिचारण मतलब जो हम क्या कर रहे हैं, पशु से जितने भी जंगल इसको चरवाते जा रहे हैं, खनन को रोकिए, तो आप क्या कर सकते हैं, वन को संरक्षित रख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर अपने बत्तीस नंबर क्वेश्चन को बत्तीस नंबर जो क्वेश्चन है पूछा जा रहा है कि वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं क्या कहलाते हैं? वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो याद रखेंगे उसे हम जैव निम्नीकरणीय कहते हैं, और जो अपघटित नहीं होता है उसको कहते हैं अजैव निम्नीकरणीय। ठीक है, आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपका तैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पर्यावरण को बचाने के लिए तीन प्रकार के आर का प्रयोग किया जाता है, वे हैं। तीन प्रकार के आर का जो प्रयोग किया जाता है पर्यावरण को बचाने के लिए वो निम्नलिखित में से कौन सा है? ठीक है, तो तैंतीस का ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा। एक आर जो है उसका अर्थ होता है रिड्यूस, दूसरा आर है उसका अर्थ होता है रिसाइकल, और तीसरा आर है उसका यूज, उसका जो अर्थ है वो होता है रीयूज। ठीक है, ये आपको जो है याद रखने की ज़रूरत है। अब तीनों आर का अर्थ समझ लीजिए। तीन प्रकार के आर का प्रयोग किया जाता है पर्यावरण को बचाने के लिए। फर्स्ट आर है रिड्यूस। रिड्यूस मीन्स होता है कम करना, मतलब हम जो संसाधन का अंधाधुंध खर्च करते जा रहे हैं उसको क्या करेंगे, कम करेंगे, खर्च को कम करेंगे। दूसरा क्या है, रिसाइकल। रिसाइकल का मतलब क्या है, जैसे कि मान लीजिए कोई डब्बा बंद हम सामान लाते हैं तो जैसे उसका सामान खत्म हो गया तो वो डब्बा हम लोग फेंक देते हैं, उस ऐसा नहीं करना चाहिए। उसका हमें क्या करना चाहिए, रिसाइकल कर देना चाहिए। जैसे उसे बेच लेना चाहिए और उसका, उसको बेचने के बाद क्या होता है कि उसका रिसाइकल करके फिर नया डब्बा या फिर नया उससे वस्तु क्या किया जाता है, बनाया जाता है, वो रिसाइकल है। फिर रीयूज, रीयूज मीन्स होता है पुनः यूज करना। ठीक है, कोई वस्तु अगर आप जैसे मान लीजिए कि जैसे ऐसा कोई वस्तु है जिसका आप बार बार यूज कर सकते हैं तो उसको आप बार बार यूज कीजिए, वो क्या कहलाएगा, रीयूज। ठीक है, रीयूज मतलब पुनः यूज करने से हम क्या कर सकते हैं, पर्यावरण को बचा सकते हैं, गंदगी फैलने से बचा सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप क्या किए, एक डब्बा बंद सामान लाए, सामान खत्म हो गया, अब डब्बा को बहुत सारे लोग क्या करते हैं, फेंक देते हैं। फेंकने से क्या होगा, कचरा फैलेगा और संसाधन भी बर्बाद होगा। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, उसे रीयूज कर लेना चाहिए, मतलब उस डब्बे का हमें क्या करना है, किसी दूसरे कामों में यूज कर लेना चाहिए, यही क्या है, रीयूज है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे चौंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जैव विविधता के विशिष्ट स्थल क्या कहलाते हैं। जहाँ पर अधिक जैव विविधता देखे जाते हैं उस स्थल को क्या कहते हैं। तो चौंतीस का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन से होगा, याद रखेंगे वन। वन जो है एक विशिष्ट स्थल है जहाँ पर अधिक जैव विविधता देखने को मिलता है, हॉटस्पॉट देखने को मिलता है। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे पैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अमृता देवी बिश्नोई का संबंध किस वृक्ष से, वृक्ष के संरक्षण से है। अमृता देवी बिश्नोई ने किस वृक्ष को बचाया था? तो पैंतीस का यहाँ पर आपका सही आंसर ए होगा, याद रखेंगे खेजरी के वृक्ष को। किस वृक्ष को? खेजरी के वृक्ष को उन्होंने क्या किया था, बचाया था, यह आप याद रखिए। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे छत्तीस नंबर क्वेश्चन को। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि प्राकृतिक जल मार्ग पर जो डैम कंक्रीट अथवा छोटे कंकर से बनाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं। तो छत्तीस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखेंगे उसे हम चेक डैम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चेक डैम बोलते हैं।
आगे बढ़िए और देखेंगे हम लोग सैंतीस नंबर क्वेश्चन। सैंतीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है आपसे पूछा जा रहा है कि कोयला तथा पेट्रोलियम परंपरागत ईंधन है जो किसके परिवर्तन के कारण उत्पन्न होता है। तो सैंतीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, याद रखेंगे उपरोक्त सभी के कारण। केवल प्राणियों में, प्राणियों के मृत शरीरों से, केवल वनस्पतियों के मृत शरीरों के द्वारा, या फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सागरीय प्राणियों के मृत शरीरों के द्वारा। तो आपको पता होना चाहिए कोयला और पेट्रोलियम जो है वो प्राणियों के मृत शरीर से भी बनता है, वनस्पतियों के मृत शरीरों से भी बनता है, और सागर में, समुद्र में जो मृत शरीर होते हैं, जो जीव जंतु मर जाते हैं, उससे भी बनता है। तो उपरोक्त सभी यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे अड़तीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से प्राकृतिक संसाधन कौन है। प्राकृतिक संसाधन कौन है? मृदा भी प्राकृतिक संसाधन है, जल भी है, वन भी है, तो ये सभी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए आगे देखेंगे उनचालीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित संसाधनों में से किन्हें संपोषित रूप में से, आ, रूप में से उपयोग करने की आवश्यकता है। संपोषित रूप में उपयोग करने की आवश्यकता है। तो यहाँ पर आपका उनचालीस का जो सही आंसर होगा वो डी होगा, उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी मतलब कोयला को भी हमें सोच समझ कर खर्च करना चाहिए, पेट्रोलियम और वन सभी को जो है हमें क्या करना चाहिए, संपोषित रूप से सोच समझ करके खर्च करना चाहिए, ज़्यादा कभी भी खर्च नहीं करना चाहिए। इस तरह से आपका जो है फिजिक्स पहले कंप्लीट हो चुका था और आज आपका बायोलॉजी भी क्या हो गया, पूरा कंप्लीट हो गया। अब एक हमारा बचा केमिस्ट्री। केमिस्ट्री भी अगले वीडियो से आप लोग का जो है स्टार्ट हो जाएगा और बहुत जल्द भी आपका केमिस्ट्री भी कंप्लीट हो जाएगा। और इसी तरह से हम लोग सभी सब्जेक्ट जो है कंप्लीट कर लेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। और अगर आप लोग अभी तक मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से मोबाइल ऐप आप लोग ज़रूर जो है डाउनलोड कर लीजिए। दो मोबाइल ऐप है, दोनों को डाउनलोड कर लीजिए, जिस पर आपको सभी सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण subjective question, objective question, quick revision notes, class notes और मॉडल पेपर का पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।